जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज अपन कवर करेंगे 25 एंड 26 फेब के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और ये दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS यहाँ पे कवर करेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। सो क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Recently GC Murmu selected as external auditor of International Labour Organization. जैसा कि आपको पता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन एक एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की, जिसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। और इसके अगर मैं बात करूँ हेड कौन है, ये आईएलओ के जिसके इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जिसके हेड हैं गिलबर्ट, गिलबर्ट हुंगबू, गुल, गिलबर्ट हुंगबू जिनका नाम है, है ना। तो आप गिलबर्ट से याद रख सकते हैं। और इनकी जो जीसी मुर्मू जी बने वो क्या बनेंगे, वो एक एक्सटर्नल ऑडिटर बने। 2024 से 2027 तक इनका टर्म रहेगा फॉर 4 इयर्स। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अपन और इसमें एक चीज़ और डिस्कस करते हैं। रिसेंटली अभी एस सी ओ केग, ठीक है, एस सी ओ केग की सबमिट हुई थी, वो जिसको चेयर्ड किया गया था इंडिया के द्वारा। और ये सबमिट कहाँ पे हुई थी, ठीक है, ये सबमिट कहाँ पे हुई थी, तो ये हुई थी कहाँ पे, लखनऊ, ठीक है, लखनऊ यूपी में, है ना। और अगर मैं बात करूं कि इसको चेयर्ड किसने किया था, तो इसको चेयर्ड किया था गिरीश चंद्र मुर्मू जी ने, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है और आपको कुछ नहीं याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5 इंडिजीनियस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जिनका नाम है Tejas will take part in exercise desert flag. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये एक्सरसाइज है, आपको इसका नाम याद रखना है। कहाँ पे होस्ट हो रही है, ये कहाँ पे हेल्ड हो रही है, ये आपको पता होना चाहिए। ये हो रही है यूएई में, ठीक है। और इसमें फर्स्ट टाइम किसने पार्टिसिपेट किया है, तो इसमें पार्टिसिपेट किया है तेजस ने, ठीक है। और ये एक इंडिजीनियसली डेवलप्ड तेजस है, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है। और ये फेब 27 से मार्च 17 तक ये एक्सरसाइज चलने वाली है और आपका एग्जाम अप्रैल में है, तो शायद ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री होस्ट करने वाली है first vice ministerial meeting of I two U two. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपन ने पहले कई बार डिस्कस भी करा ये क्वेश्चन, है ना। तो ये है भाई यूएई, ठीक है, यूएई इस बार होस्ट करने वाली है। और अगर मैं आपसे बताऊं कि आई टू यू टू, ठीक है, ये फॉरम ये कहाँ का है, ये अगर मैं आपसे बात करूँ इसमें कौन-कौन सी कंट्री है, तो इसमें इजराइल, इंडिया, यूएसए और यूएई, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। ये इस्टेब्लिश्ड कब हुआ था, अगर आपसे पूछ लें कि ये इस्टेब्लिश्ड कब हुआ था, तो ये हुआ था 2021 में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे। और इस बार यूएई एक और चीज़ होस्ट कर रहा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट, मिस वर्ल्ड 2023 यूएई होस्ट कर रहा है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और एक और सी गल्फ फूड जो भी यूएई एक और होस्ट कर रहा है, तो वो भी आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन से ईयर में पीएम किसान सम्मान निधि योजना लॉन्च हुई थी। जैसा कि आपको पता है CDS और UPSC में अगर हम बात करें तो हर बार एक स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चन आता ही है, तो शायद वो क्वेश्चन ये भी हो सकता है। तो इस बार हो चुके हैं फोर इयर्स अराउंड, ठीक है, फोर इयर्स हो चुके हैं ट्वेंटी फोर्थ फेब को, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और ये कब लॉन्च हुई थी, कौन से ईयर में लॉन्च हुई थी, तो ये हुई थी 2019 में, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। लॉन्च की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। और अगर मैं बात करूं कि इसमें इस स्कीम में क्या है, तो इस स्कीम में छः हज़ार रुपये हर एक किसान को ये दिए जाते हैं इन थ्री इंस्टॉलमेंट, ठीक है, थ्री इंस्टॉलमेंट में ये दिए जाते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडिया ने साइन किया agreement with which country to jointly construct six conventional submarines in India. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है। ये अराउंड 5.2 बिलियंस की ये डील हुई है, तो कौन सी कंट्री के साथ हुई है आपको ध्यान रखना है। ये हुई है जर्मनी के साथ, ठीक है। रिसेंटली जर्मनी के जो चांसलर हैं ओलाफ शोल्ज़, ठीक है, ये अभी भारत की विजिट पे थे 25-26 फेब को, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें किसके साथ सिक्स कन्वेंशनल सबमरीन्स बना रहा है भारत, तो वो बना रहा है जर्मनी के साथ, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से स्टेट ने रिसेंटली कमर्शियल कल्टीवेशन करा है लिक्विरिस मुलेठी का। आपने ये देखा होगा मुलेठी ये जो बहुत स्वीट होती है, आपने खाई भी होगी, और ये बन चुका है फर्स्ट स्टेट जिसने ऑर्गेनाइज कल्टीवेशन की है मुलेठी की। तो कौन सा स्टेट है, वो बना है हिमाचल प्रदेश, ठीक है, आप ये ध्यान रखेंगे। और अगर हम बात करें मुलेठी, मुलेठी जिसको कॉमनली बोलते हैं लिकोरिस, ठीक है, लिकोरिस, लिकोरिस के नाम से भी जानते हैं। और अगर हम बात करें इसके साइंटिफिक नेम का, तो इसका साइंटिफिक नेम है ग्लेरिजा ग्लेब्रा, ठीक है, ग्लेरिजा ग्लेब्रा। आपसे इतना तो नहीं पूछेगा, बट लिकोरिस आपको ध्यान रखना है। और कौन सा स्टेट बना है जिसने फर्स्ट टाइम कल्टीवेशन किया है, तो वो बना है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। बाकी फर्स्ट में तो केरला आता है, बट इस टाइम मुलेठी में किया है हिमाचल प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रिसेंटली रशियन प्रेसिडेंट ने अनाउंस किया है कि हम सस्पेंड कर रहे हैं हमारा participation in New START treaty. New START treaty ये साइन हुई थी हुई थी 2010 में। किस किसने साइन की थी? ये साइन की थी बराक ओबामा और उनके रशियन काउंटर पार्ट दिमित्री ने, ठीक है, इन 2010 प्राग में। और अगर मैं बात करूँ न्यू स्टार्ट, इसका फुल फॉर्म क्या है, ये किससे रिलेटेड है, तो ये स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी थी, है ना। तो ये कौन कौन सी कंट्री के बीच में, ये है यूएस और रशिया के बीच में। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, UPSC पूछ सकता है प्रीलिम्स में, तो आपको ध्यान रखना है यूएस और रशिया के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। CAPF होल्ड कर रहा है its raising day for the first time in which state. कौन से स्टेट में ये होल्ड कर रहा है फर्स्ट टाइम? तो अगर मैं आपसे बात करूं वो होल्ड कर रहा है छत्तीसगढ़ में। और ये कब रेज्ड हुआ था CAPF? तो ये हुआ था 27 जुलाई को, ठीक है, 27 जुलाई 1939 में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। और CAPF अगर मैं बात करूँ तो ये लार्जेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है और ये अपना eighty third CAPF day, sorry eighty fourth CAPF day बना रहा है, ठीक है। कहाँ पे वो बना रहा है? छत्तीसगढ़ में। और एट्टी थर्ड कहाँ पे बनाया था? तो एट्टी थर्ड बनाया था जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। और जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा जगदलपुर में और कामनपुर में हेडक्वार्टर है कोबरा बटालियन का, तो आपको पता ही होगा ये छत्तीसगढ़ में थोड़ा सा नक्सल एरिया भी है यहाँ पे बस्तर डिस्ट्रिक्ट में, है ना। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और first time CRPF raising day मना रहा है छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन बने हैं E Y entrepreneur of the year 2022। ये कौन ने जीत लिया ये अवार्ड? तो ये जीता है अवार्ड सज्जन जिंदल। जैसा कि आपको पता है, आपने सुना होगा जे एस डब्ल्यू ग्रुप के बारे में, तो ये उसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, आपको ये पता होना चाहिए। और अगर मैं बात करूं सज्जन जिंदल अभी एक बार और न्यूज़ में आए थे, ये फर्स्ट इंडियन बने थे जिनने है, जिनने मतलब चेयरमैन बने थे ये वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के, वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के। तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। और अगर मैं बात करूं इसके रिलेटेड एक जूरी भी बनाई गई थी जिसको हेड किया था, चेयर्ड किया था के वी कामत ने, ठीक है। आपने बहुत बार ये कमेटी सुनी होगी, के वी कामत कमेटी, है ना। तो इनने किसने सिलेक्ट किया इनको? के वी कामत के द्वारा ये एक जूरी बनाई गई सेवन मेंबर की, तो उनने सज्जन जिंदल को E Y entrepreneur of the year award के लिए घोषित किया उनका नाम, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी टीम ने जीता है कैरेबो कप 2023? तो ये जीता है मैनचेस्टर यूनाइटेड ने, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। और अगर मैं बात करूँ अभी रिसेंटली एक और कप हुआ था जिसके बारे में आपको ध्यान रखना है, क्लब वर्ल्ड कप, ठीक है। क्लब वर्ल्ड कप किसने जीता था? तो ये जीता था रियल मैड्रिड ने। मैक्सिमम टाइम भी रियल मैड्रिड ने जीता है, इस बार का भी रियल मैड्रिड ने जीता था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया ने अनाउंस किया है कि हम लोग ज्वाइन करने वाले हैं agriculture innovation mission for climate. तो आपको बताना है it was jointly launch by which of the following countries, कौन सी कंट्री के द्वारा ये लॉन्च किया गया था? तो पहले तो मैं बताऊं ये लॉन्च किया गया था नवंबर 2021 में, ठीक है। नवंबर 2021 में ये ग्रुप लॉन्च किया गया था कौन सी कंट्री के द्वारा? तो ये किया गया था U A E and U S A, ठीक है। You to आप ध्यान रख सकते हैं, तो you to country के द्वारा ये लॉन्च किया गया था। और अगर मैं बात करूँ ये किस लिए, ये इनिशिएटिव किस लिए, ये एड्रेस करेगा hunger and climate change, hunger plus climate change को ये एड्रेस करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और रिसेंटली भारत ने अब लॉन्च, भारत ने अब ज्वाइन कर लिया है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली INS सुमेधा ने पार्टिसिपेट करा है नेवल defence एग्जीबिशन नेवडेक्स और इंटरनेशनल defence एग्जीबिशन आईडेक्स 23। तो ये आपको बताना है कौन सी कंट्री में ये हेल्ड किया गया था, ठीक है, कहाँ पे ये हुआ था, कंडक्ट किया गया था, तो ये किया गया था अबू धाबी में, अबू धाबी यूएई में। अगर मैं आपसे बात करूँ कि ये फर्स्ट आईडेक्स कहाँ पे हुआ था, तो फर्स्ट आईडेक्स हुआ था 1993 में, ठीक है, फर्स्ट आईडेक्स 1993 में हुआ था। आपसे क्रॉस क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि रिसेंटली नेवडेक्स और आईडेक्स यूएई में हुआ तो उसमें कौन सी आईएनएस ने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, आपसे ये पूछा जा सकता है। तो आपको पता होना चाहिए इसमें पार्टिसिपेट किया आईएनएस सुमेधा ने, ठीक है, आईएनएस सुमेधा ने, ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी कंट्री वो हेल्ड करने वाली है बायोडाइवर्सिटी बियॉन्ड नेशनल जुरिस्डिक्शन, ठीक है, ये कौन सी कंट्री में हुआ, तो ये कहाँ पे हुआ, ये हुआ न्यूयॉर्क में, ठीक है। ये इस ट्रीटी को एक नाम से और जाना जाता है ट्रीटी ऑफ हाई सीज, ठीक है, ट्रीटी ऑफ हाई सीज से आप ध्यान रखेंगे। अगर आपसे पूछ लिया जाए ट्रीटी ऑफ हाई सीज कहाँ पे हुई, तो ये हुई न्यूयॉर्क में, ठीक है। और ये किस लिए है, ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है on the conservation and sustainable use of marine biological diversity areas, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं किस लिए है ये कंजर्वेशन। आपसे देखिए प्रीलिम्स में आपसे ये पूछा जा सकता है और CDS में आपसे डायरेक्ट पूछा जाएगा ये कहाँ पे हेल्ड हुई थी, तो ये हेल्ड हुई थी न्यूयॉर्क में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, recently first semiconductor plant of India ये कहाँ पे आने वाला है, तो ये आने वाला है ढोलेरा गुजरात में, ठीक है। आप ढोलेरा और ढोलावीरा से कंफ्यूज मत होइएगा। ढोलावीरा एक अपनी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल हुआ था फोर्टीथ नंबर पे, तो आप इससे कंफ्यूज मत होइएगा। ढोलेरा भी काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पे ढोलेरा एयरपोर्ट की, इंटरनेशनल एयरपोर्ट की स्थापना रखी थी। और अगर मैं बात करूँ कि फर्स्ट सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ पे आ रही, तो वो आ रही ढोलेरा गुजरात में, ठीक है, Dholera special investment region Gujarat में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और कौन-कौन सी कंपनी का जॉइंट वेंचर है, तो ये है वेदांता ग्रुप और फॉक्सकॉन, ठीक है, ये नाम भी आपको याद होना चाहिए। और कहाँ पे आ रहा है, ये आ रहा है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है the world first international summit on the responsible use of artificial intelligence in military, ठीक है। जैसा कि आपको पता है एआई बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है और एआई अभी बहुत ज़्यादा अप पे है, तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए, है ना, कि कहाँ पे ये हुई है, ये मिलिट्री की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन मिलिट्री की ये सबमिट कहाँ पे हुई, तो ये हुई नीदरलैंड में, ठीक है। नीदरलैंड आपको ये कंट्री पता है जिसने सबसे ज़्यादा मैक्सिमम गोल्स किए थे कहाँ पे, रिसेंटली हॉकी वर्ल्ड कप जो कहाँ पे हुआ था, जो हुआ था उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में हुआ था, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और ये जीता किसने, ये जीता जर्मनी ने, ठीक है, जर्मनी ने जीता, हराया किसको, बेल्जियम को, है ना, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि इंडिया चेयर करने वाला है G twenty will host the permanent mission round table. ये कहाँ पे होगा? ये होगा at UN headquarter New York में, ठीक है। तो इसको चेयर करेगा कौन? अपना प्यारा भारत। और इसका टाइटल क्या रहने वाला है? इसका टाइटल रहने वाला है गांधीयन ट्रस्टीशिप, ठीक है। गांधीयन ट्रस्टीशिप इसका रहेगा टाइटल। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, है ना। कौन चेयर करेगा इसको? करेगा भारत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है the Congress eighty fifth plenary session began in, ठीक है, कहाँ पे ये कौन सी सिटी में ये चालू हुआ है एट्टी फिफ्थ प्लेनरी सीजन? तो ये कहाँ पे हुआ? ये हुआ नया रायपुर में। और अगर मैं आपसे बात करूँ ये किसकी प्रेसिडेंसी में हुआ, तो ये हुआ है मल्लिका अर्जुन खड़गे, मल्लिका अर्जुन खड़गे की प्रेसिडेंसी में हुआ। और अगर मैं बात करूँ फर्स्ट सेशन अगर आपसे पूछ लिया जाए फर्स्ट सेशन कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था बॉम्बे में, ठीक है, ये हुआ था बॉम्बे में 1885 में। और इसके प्रेसिडेंट कौन थे? इसके प्रेसिडेंट थे डब्ल्यू सी बैनर्जी, ठीक है। आपको ये याद रखना है। और जितने भी सेशन है, ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेशन है वो मैं एक बार डिस्कस कर लूँगा आपसे एग्जाम से पहले। अपन हिस्ट्री में थोड़ा सा पढ़ लेंगे इंपॉर्टेंट सेशन ऑफ आईएनसी, तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि first time INS Sindhu Kesari docked in which country. और आपसे इससे क्रॉस क्वेश्चन भी आ सकता है कि रिसेंटली अभी इंडोनेशिया में फर्स्ट आईएनएस कौन सी डॉक्ड हुई, तो उसका रहेगा आंसर आईएनएस सिंधु केसरी। ये आपको नाम नहीं भूलना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, आप ये ध्यान रखेंगे। तो कौन सी कंट्री में हुई? ये हुई इंडोनेशिया जकार्ता में, है ना, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये कौन ये ट्रेवल कहाँ से किया इसने ट्रेवल, तो इसने किया सुंडा स्ट्रेट से, ठीक है। सुंडा स्ट्रेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा है। पहले तो स्ट्रेट में बता देता हूँ, जो दो सी को अगर कनेक्ट करता है तो आपको सबको पता ही होगा। और ये किस किस को कनेक्ट करता है, तो ये कनेक्ट करता है जावा सी, ठीक है, जावा सी को किससे कनेक्ट करता है? इंडियन ओशियन से, ठीक है, इंडियन ओशियन से। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और अगर मैं बात करूँ ये किसके बीच में है, ठीक है, ये है जावा और सुमात्रा के बीच में, ठीक है, ये स्ट्रेट जावा और सुमात्रा के बीच में, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं। दोनों आइलैंड कहाँ के हैं? इंडोनेशिया के आइलैंड से, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी कंट्री ने जीता है women's T twenty world cup 2023 title. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर मैं आपसे बात करूं कि 2020 में भी ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, 2018, 14, 12, 10, हर बार इतनी बार ऑस्ट्रेलिया ने जीत चुके हैं। और ये है सिक्स्थ टाइटल, ठीक है, सिक्स्थ टाइटल है, तो ये आपको ये ध्यान रखना है। तो कौन सी कंट्री ने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने। भारत ने भी काफ़ी अच्छा अपना परफॉर्मेंस दिया, बट सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया से हार के एक परस्त मिली, बट हाँ काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया भारत ने। और किसको हराया ऑस्ट्रेलिया ने? तो ऑस्ट्रेलिया ने हराया साउथ अफ्रीका को, ठीक है, जो होस्ट कंट्री थी उसी को हरा दिया ऑस्ट्रेलिया ने, तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए।
और अगर मैं बात करूँ ओडीआई वर्ल्ड कप कौन कौन से जीते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, तो ओडीआई वर्ल्ड कप जीते हैं सात और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीते हैं छः, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट करा एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। तो ये कहाँ पे हेल्ड हुई थी, ठीक है, कहाँ पे हुई है, तो ये हुई वेडिंगटन एयरफोर्स बेस, ठीक है। आपसे डायरेक्ट ये भी पूछा जा सकता है कि वेडिंगटन एयरफोर्स बेस कहाँ पे है, तो ये कहाँ पे, ये है यूके में, यूनाइटेड किंगडम में। और अगर मैं बात करूँ ये एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइजेस में किस किस ने पार्टिसिपेट किया, इसमें पार्टिसिपेट किया Finland, Sweden, South Africa, USA और सिंगापुर ने, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और along with the side Royal Air Force and Indian Air Force ने भी पार्टिसिपेट किया, ठीक है। ये मार्च में एक्सरसाइज की जाएगी, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको ये ध्यान रखेंगे। एक्सरसाइज का नाम है एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर 2023। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कहाँ पे हुई, ये हुई यूनाइटेड किंगडम और वेडिंगटन एयरफोर्स बेस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Madhya Pradesh women team script history wins maiden national hockey title. जैसा कि आपको पता है कि thirty hockey India senior women national championship जो कि आंध्र प्रदेश में चल रही थी, आंध्र प्रदेश काकीनाडा में, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कौन सी कौन से स्टेट ने होस्ट किया था, तो ये होस्ट किया था आंध्र प्रदेश काकीनाडा ने। और किसको हराया, मध्य प्रदेश ने तो जीता, बट किसको हराया, तो इनने हराया महाराष्ट्र को, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और रिसेंटली रणजी ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी किसने जीता था, सौराष्ट्र ने, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश ने अभी क्या होस्ट किया था, मध्य प्रदेश ने होस्ट किया था खेलो इंडिया गेम्स, ठीक है, खेलो इंडिया गेम्स। और जिसने, जिसमें टॉप किसने किया था, जिसमें टॉप किया था महाराष्ट्र ने, ठीक है। महाराष्ट्र, हरियाणा और थर्ड नंबर पे रहा था मध्य प्रदेश, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और फर्स्ट टाइम जीता है मध्य प्रदेश ने, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So quiz of the day आपके लिए recently the fourth edition of the biennial training exercise Daslik 2023 ये स्टार्ट हुई पिथौरागढ़ उत्तराखंड में, ठीक है। तो कौन सी कंट्री के साथ होती है भारत और कौन सी कंट्री के साथ होती है, Mongolia, Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan. Comment section में बिल्कुल बताइएगा, आप जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिएगा, ठीक है। सो नेक्स्ट क्विज है आपके लिए, नॉर्थ इंडिया का first nuclear power plant is being constructed in which of the following state और यूनियन टेरिटरी। कहाँ पे आ रहा है ये फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट? अपन ने डिस्कस भी किया था, उत्तराखंड, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, I am waiting for your comments, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक कर सकते हैं। एंड अगर अभी तक आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो please follow us on Instagram. This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।